हेलो जी, गुड इवनिंग, नमस्कार, जय राम जी की। कैसे हैं आप सब? और जय श्री श्याम, जय श्री राम। और vlog की शुरुआत हो रही है बहुत ही ज़्यादा गंदे तरीके से, मतलब एकदम गंदे और घटिया वाले तरीके से vlog की स्टार्टिंग हो रही है। तो यहाँ पर रात के बजे होंगे आठ, साढ़े आठ और हमारे घर में पूरे में बहुत भयंकर वाली बदबू फैल गई थी, तो दिमाग हो रखा था पूरा ख़राब, मतलब कि हालत इतनी ख़राब हो गई थी कि इस घर में एक सेकंड रहना भी पॉसिबल नहीं था। तो शर्मा जी ने बोला चल कोई ना कोई अड़ंगा हुआ है, चेक करते हैं कि क्या हुआ है। तो हम लोग बस दोनों जुट गए थे। बाकी सामान जो है वो दिन से चेक कर रहे थे तो कुछ नहीं मिला। लास्ट में बची थी ये एरिया, मतलब बचा था ये एरिया जिसमें कि कपड़े हैं, जूते हैं, चप्पल हैं, वो सब कुछ। और मेरे पास शू रैक है, लेकिन मेरी आदत इतनी गंदी है कि मैं वो शू रैक तो मैंने बेड के अंदर रखा हुआ है पैक करके, और सारे शूज़ जो है ना वो मैंने इसके अंदर पटक रखे हैं। मतलब कि मैं खुद सोच रही हूँ पिछले दो दिन से कि अब मुझे वो शू रैक निकालना चाहिए, क्योंकि पहले क्या था कि शू रैक रखने की जगह नहीं थी। अब मैं यहाँ पर इस स्टोर रूम में रख सकती हूँ आराम से। तो अब मुझे शू रैक निकालना है और ये सारे जूते चप्पल जो है ना ये उसके अंदर रखने हैं। मतलब कि जूते चप्पल जो है ना इतने हैं, इतने मतलब हो ही जाते हैं यार, दो दो तीन तीन जोड़ी सबके। अब तो शादी थी घर में तो चार चार पाँच पाँच जोड़ी हो गए, क्योंकि एक एक दो दो जोड़ी शादी में ले लिए, जूती अलग से ले ली, सैंडल अलग से ले ली, तो इस तरीके से ना बहुत सारे हो रखे हैं। तो इनको रखना एक वो होता है ना कि बहुत भारी भरकम वाला काम हो रखा है मेरे लिए, तो मैं रखूँगी इनको। और घर छोटा है इस कारण से बच्चों की ट्रॉफ़ी भी देखो मैंने इसके अंदर रखी हुई है, क्योंकि अलमारियाँ जो है बाकी काम आ जाती हैं, बाकी जो भी सामान रखने के। तो मैंने सोचा कि इनको मैं यहाँ रख देती हूँ, बाद में कभी शोकेश वगैरह लगेगा तो उसमें रखेंगे इनको। तो ये सारी यहाँ पे हैं। और इसमें कुछ ज्वेलरी वगैरह जो मेरी आर्टिफिशियल ज्वेलरी है वो है, जो और अमेज़न से मिले हुए जो मेरे को रिव्यू के लिए मिलते थे प्रोडक्ट्स वो हैं, जो कि मैं यूज़ नहीं करती। इतना अड़ंगा यहाँ पे फैल गया और वो हम दोनों बस यही चेक कर रहे थे कि बदबू आ कहाँ से रही है। मतलब शर्मा जी का शक था कि इसमें शायद तक कोई चूही मर गई इधर उधर, और उस चूही के कारण ना मतलब ये सारा जो बदबूदार जो एरिया हो रखा है ना वो हो रखा है, और मिली नहीं वो हमें। मतलब सारे कपड़े वगैरह मैंने निकाले, आप बाद में देखोगे, पहले ये शू रैक वगैरह निकाले, फिर ये बैंगल बॉक्स वाला रैक निकाला, फिर बाकी कॉस्मेटिक्स का जो सामान रखा था वो रैक निकाला, लेकिन कहीं पर भी कुछ नहीं मिल रहा था। और रात के साढ़े आठ बज रहे हैं, दिमाग इतना ख़राब हो रहा था कि खाना भी बनाना है और सुबह टाइम से फिर उठना भी है। सुबह के काम पहले याद आते हैं जब रात को लेट तक काम करना पड़ता है जब, और ये वाला काम होगा तब बाकी के प्रॉपर रूटीन के जो काम है ना वो होंगे। और सबसे मेन बात, बदबू में बिल्कुल नहीं रुका जा रहा था। और फिर पहले तो हमने ना ये मुंह कवर कर रखा था, लेकिन अब हो चुके परेशान, सिर दर्द कर रहा है तो मुंह कवर तो हटा दिया, फेस कवर तो अपना करना बंद कर दिया, और ऐसे ही एक बार चेक करने लगे। और ये जो नीचे वाला एरिया है ना अलमारी का, ये मेरा एक साइड, जिस साइड में खड़ी हूँ ना, इस साइड का एरिया जो है ना मेरी अलमारी का, पता नहीं जंग लगा उसके कारण से, पानी वगैरह से जंग लगा कि कैसे हुआ, ये गल गया। तो ये अलमारी है ना ये थोड़ी सी टेढ़ी हो जाती है, मतलब पीछे की साइड में ना इसका जो लोहे का पतरा था ना वो गल चुका है। और कचरा देखो इस अलमारी के पीछे कितना निकला है। ऐसा नहीं कि मैं निकालती नहीं हूँ, मैं निकालती हूँ, लेकिन फिर भी कितना है। और कपड़ों की तो बस आप पूछो ही मत, कितनी सारे कपड़े हो रखे हैं। दिमाग में ये बात आती है कि रखूँ तो कहाँ रखूँ। और ऐसा नहीं है कि अलमारी में ही है, बेड भी पूरा इतना ही भरा पड़ा है और फिर भी हम लोग ये करते रहते हैं कि कपड़े नहीं है, कपड़े नहीं है, इतना अडंगा फैला हुआ है। और आज मैंने साड़ी चेंज करके और अपना लोअर टी शर्ट डाल लिया था क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी। इस एरिया में पंखा नहीं है, काम करने में वैसे गर्मी हो जाती है। और ये जो अलमारी के ऊपर रखे हैं पिंक कलर के, ये पार्सल रखे हुए हैं, इनका रिव्यू वीडियो बनाना है। और साथ में इसके पास में एक मोटा सा बल्ब लग रखा हुआ है, ये भी मैं यूट्यूब के वीडियोज़ के लिए लेके आई थी। मतलब यूट्यूब के लिए मैंने इन्वेस्ट बहुत बार किया है, लेकिन बस ये है कि उसको यूज नहीं किया। यूज करने के नाम से तो एकदम वो होता है ना कि आलसी टाइप की लड़की हूँ, तो ये लड़की क्या हूँ, लेडी हूँ। <laughs> तो यहाँ पे मैंने ये नीचे का जो पोर्शन था ना वो निकाला है, उसके कपड़े निकाले हैं मतलब। और इसमें है मेरी सारी हैवी साड़ियाँ और लहंगे वगैरह जो भी हैं, लाचे वगैरह वो जो भी हैं वो, तो इनको मैं निकाल के मैं चेक कर रही हूँ कि नीचे वाले एरिया में तो वो चूही ना हो कहीं। और नीचे वाले एरिया में इसमें कहीं नहीं मिली। और अब बदबू इतनी बढ़ गई थी कि दोबारा से अपना नाक बांध करके फिर काम करना पड़ा। और पूरा मतलब ये होता है ना कि इतना वो हो रखा था कि कपड़े देख करके कि कैसे तो ये अरेंज होंगे, कैसे ये सब कुछ होगा, दिमाग ख़राब हो रखा था। तो फ्रंट कैमरे में मैंने कहीं पे बात नहीं की, पूरे vlog में मैंने वॉइस देने वाली हूँ। आप लोग भी कहोगे कि दीदी पूरा वीडियो जो है ना वॉइस में ख़त्म कर दिया। तो और एक चीज़ और बताऊँ आपको कि गाँव में मेरी जो ट्रंक है ना, संदूक, वो रखी हुई है मेरी शादी वाली। तो बस अब उस टाइम जब हम आए थे, जब वो गाड़ी फुल हो गई थी सामान से, उसके बाद लाने का मौका नहीं मिला। तो मैं इनको बोल रही थी ट्रंक मंगवा लो, कम से कम नई साड़ियाँ तो मैं उसके अंदर रख दूँ, लहंगे वगैरह उसके अंदर रख दूँ, बेड के अंदर पड़े हैं वो भी ख़राब हो रहे हैं, ये वाले भी ख़राब हो रहे हैं। तो सारे कपड़े इस तरीके से ख़राब हो रहे हैं। कुछ तो ऐसे हैं जो कि मैंने एक बार भी नहीं पहने और जिनको मैंने रेडी भी नहीं करवाया। अब मैं सोच रही हूँ, आजकल आप देख रहे होगे कि मैं आजकल साड़ियाँ भी पहनती हूँ और मेरा मन करता है कि मैं हर एक चीज़ मेरी रेडी करूँ कि भाई ज़िंदगी एक बार मिली है, खुल के जियो मज़े से, अब वो ये खा पी खा पी के पहन के अच्छे से जियो। और ये शिवांश ने देखो कपड़े उठा लिए, बाद में मेरे से इसने डांट खाई। और यहाँ पर बेड पर मैंने मेरे मेरे कपड़े निकाले हैं, बच्चों की अलमारी तो अभी बंद है, तो ये मेरे मेरे कपड़े हैं। अब शर्मा जी के निकालने हैं और इतने सारे कपड़े हो रखे हैं अब ये कि इनको अरेंज करना ना बहुत भारी काम होगा। बाद में हम रात के 11-12 बजे तक लगे रहे थे इनको अरेंज करते करते। और अभी ले आई हूँ मैं डॉक्यूमेंट्स का एक थैला था वो, तो इसमें निकला मेरा ये पोतड़ा बोलते हैं इसको, जब जलवा जब पूजी जाती है ना, लड़का होता है जब कुआं पूजन होता है उसमें ये सिर पे रखा जाता है। तो ये मेरे शिवांश के टाइम मैंने जलवा पूजी थी वो, और ये शिवांश के जलवा पूजन का कार्ड ये देखो।
तो यहाँ पे आप देख रहे होगे श्री श्री एक हज़ार आठ श्री रसिक मोहनदास जी महाराज की सीम अनुकंपा से मम्मी और पापा का नाम है, फिर शिवांश का, फिर हम दोनों का। तो शिवांश हुआ था ना, उसके तीन चार महीने बाद में ये जलवा पूजन का प्रोग्राम हमारा हुआ था। मतलब हम लोग रहते थे रुद्रपुर जब आए जब। और ये देखो यहाँ पर ये निकले हैं इसके अंदर चूहे के बच्चे। और ये कहाँ थे मैं आपको बताऊँ तो ये थे जो अलमारी का जो मैं बता रही थी ना, पैर एक साइड से ख़राब हो चुका है, गल गया है, तो दूसरी साइड के पैर के नीचे निकले थे ये, उसमें जगह हो रखी थी काफ़ी। तो हम दोनों बस यही कोशिश कर रहे हैं कि इस अलमारी को ना टेढ़ा करके ना वो सारे निकाल लें, अगर इसके अंदर और भी हैं तो निकालें। तो यहाँ पे शर्मा जी कह रहे थे दोनों से ये अलमारी कैरी हो पाएगी और एक जना निकालेगा तो तीन बंदे चाहिए, बच्चों को निकल बुलवा लेते हैं। मैंने कहा नहीं मैं पकड़ती हूँ, आप निकालो, बच्चों को यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं करेंगे, बच्चे फालतू में परेशान होंगे। तो मैंने पहले इस तरीके से पकड़ा और इस तरीके से ना अच्छे से नहीं हो पा रहा था, मतलब निकल नहीं पा रहे थे सारे। फिर बाद में मैंने इसको अच्छे से नीचे पकड़ के और फिर निकलवाए सारे, और फाइनली ये सारे निकले। और जा कर के ये जो हमारे घर में ये जो एक टाइप से ना गंद फैल गया था बहुत सारा, एक टाइप से मतलब ये होता है ना कि ऐसी चीज़ें सड़ती हैं ना, उससे एक मिनट भी रहना मुश्किल हो जाता है। तो वो सारा साफ़ हुआ, बहुत सारे निकले ये। और फिर उसके बाद में कम से कम दो तीन घंटे लगे मुझे सब कुछ समेटने में, और पूरा दिन एकदम बकवास सा हो गया। तो आप लोग भी ध्यान रखना इस तरीके की कोई भी चीज़ है। वैसे इन चीज़ों में ध्यान क्या रखें यार, ये घुस जाते हैं ऐसे ही, क्या पता कहाँ पे कौन सी चूही घुस के बैठ जाए, <laughs> पता तो चलता नहीं है, चाहे कितना ही देख लो। तो बताओ उस अलमारी के पैर के नीचे मैं कैसे चेक करती, अगर रोज़ सफाई भी करती तो कैसे ध्यान दिया जाता उसके नीचे भी कुछ है। तो चलो फिर करूँगी इस वीडियो का एंड और मिलूँगी आप लोगों से एक नए vlog के साथ में। तब तक के लिए bye and take care, thanks for watching. जाते जाते वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।